हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने YouTube channel RKM tech info पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा जूनियर अकाउंटेंट व तहसील राजस्व लेखाकार के दस्तावेज सत्यापन के संबंध में अति महत्वपूर्ण अपडेट। साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा जूनियर अकाउंटेंट भर्ती परीक्षा का रिजल्ट के बाद अब दस्तावेज सत्यापन का सभी अभ्यर्थियों को इंतजार है। दस्तावेज सत्यापन से पहले अपन को क्या तैयारी करनी है, कौन कौन से दस्तावेज अपन को संलग्न करके रखने हैं, साथ ही इसके दस्तावेज सत्यापन कब होंगे, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड करवाएगा या संबंधित डिपार्टमेंट करवाएगा, इन सब प्रश्नों के बारे में दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, इसलिए आप अंत तक हमारे साथ बने रहे और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा कनिष्ठ लेखाकार के इक्यावन सौ नब्बे और तहसील राजस्व लेखाकार के एक सौ अट्ठानवे यानी तिरपन सौ अट्ठासी पदों के लिए भर्ती हुई थी। इसमें दोस्तों परीक्षा में पात्र अभ्यर्थियों के दो गुना अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन के लिए शॉर्टलिस्ट किए गए हैं, लेकिन अभी तक उनके दस्तावेज सत्यापन नहीं हुए हैं। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा इसका प्रयास कर रहा है, जल्दी दस्तावेज सत्यापन किया जाएंगे। इसके लिए संबंधित डिपार्टमेंट से उनका विचार विमर्श चल रहा है और जल्दी इसके लिए टाइम शेड्यूल जारी किया जाएगा। अब की बार राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ऑनलाइन दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया अपना रहा था, लेकिन दोस्तों ऑनलाइन में दस्तावेज सत्यापन में बहुत समय लगेगा, इसलिए राजस्थान सरकार ने यह निर्णय लिया गया कि दस्तावेज सत्यापन संबंधित डिपार्टमेंट ही करेगा। साथ ही संबंधित डिपार्टमेंट द्वारा दस्तावेज सत्यापन किया जाता है, वो आपके लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि दस्तावेज सत्यापन बहुत जल्दी आपके पूरे हो जाएंगे। साथ ही जूनियर अकाउंटेंट भर्ती में साढ़े दस हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन किए जाने हैं और अधिक कैंडिडेट होने के कारण दस्तावेज सत्यापन आपके अलग अलग फेज में करवाए जाएंगे। और डीवी के लिए क्वालिफाई अभ्यर्थियों में कुछ कैंडिडेट ऐसे भी हैं जिनकी 21 वर्ष से कम आयु है और उन्होंने फॉर्म लगाया और पास भी हो गए हैं, उन अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन नहीं होगा। ये सर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के सचिव साहब डॉक्टर भागचंद बदाल जी ने बताया है। और ये भी बताया है कि जूनियर अकाउंटेंट की डीवी प्राथमिकता से करवाने का प्रयास कर रहे हैं और संबंधित विभाग स्तर और बोर्ड स्तर पर इसकी तैयारी शुरू हो गई है और इंतजार कुछ दिनों में समाप्त होने की संभावना। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष साहब ने बताया कि जूनियर अकाउंटेंट एवं तहसील राजस्व लेखाकार के दस्तावेज सत्यापन के बारे में संबंधित विभाग से विचार विमर्श हो गया है और स्क्रूटनी फॉर्म 20 अगस्त के पश्चात भरे जाएंगे और इसके ऑनलाइन व ऑफलाइन डीवी संभवतः 1 सितंबर से शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों अब इससे स्पष्ट हो गया कि 20 अगस्त के बाद आपके जूनियर अकाउंटेंट भर्ती परीक्षा के लिए स्क्रूटनी भरना शुरू हो जाएगा और जैसे ही पूरे फॉर्म भरा आते हैं, यानी उसका एक हफ्ते का लगभग आपको टाइम दिया जाएगा और उसके बाद आपके दस्तावेज सत्यापन के लिए टाइम शेड्यूल जारी करके दस्तावेज सत्यापन संबंधित डिपार्टमेंट द्वारा करवा दिया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार जूनियर अकाउंटेंट भर्ती परीक्षा के दस्तावेज सत्यापन की तारीख बहुत जल्दी आने वाली है, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी बहुत जल्दी निकलने वाला। लेकिन दोस्तों आपको जूनियर अकाउंटेंट भर्ती परीक्षा के दस।
दस्तावेज सत्यापन के लिए क्या क्या तैयारी करके रखने हैं, कौन कौन से दस्तावेज आपको पहले से तैयार करके रखने हैं, इन सब के बारे में दोस्तों आगे इसी वीडियो में बताएंगे। इसलिए वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें। साथियों, सबसे पहले आपके पास जूनियर अकाउंटेंट भर्ती परीक्षा के लिए शैक्षणिक योग्यता मांगी गई थी, उसके प्रमाण पत्र आपके पास होने चाहिए। उसमें सबसे पहले आपके पास दसवीं की अंक तालिका और उसका प्रमाण पत्र होना चाहिए जिसमें आपकी जन्म तारीख अंकित हो। बारहवीं की अंक तालिका एवं प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। नंबर तीन, स्नातक की फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर की अंक तालिकाएँ और आपके पास स्नातक की डिग्री की आपके पास होना आवश्यक है। इसी के साथ दोस्तों आपके पास नंबर चार, कंप्यूटर में आर एस सी I T का सर्टिफिकेट कम से कम आपके पास होना चाहिए या इससे अधिक आपके पास कंप्यूटर शैक्षणिक योग्यता है तो उसका प्रमाण पत्र आप लगा सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों नंबर पाँच, जाति प्रमाण पत्र आप बनवा लें। नंबर छः, मूल निवास आपके पास होना आवश्यक है। यदि जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र ऐसे कोई दस्तावेज आपके पास नहीं है तो आप दोस्तों तुरंत प्रभाव से बनवा लें। नंबर सात, पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र आपको बनवाना होगा। दोस्तों अभी आप पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं क्योंकि पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र की वैलिडिटी छः महीने की होती है, तो आप अभी अप्लाई कर दें, उसमें आठ दस दिन आपके लगते हैं। तो दस्तावेज सत्यापन के लिए पहले से आपके पास पुलिस चरित्र प्रमाण पत्र तैयार रहेगा। इसी प्रकार दोस्तों अंतिम शैक्षणिक संस्थान से आपको जहाँ से आपने अंतिम शैक्षणिक योग्यता प्राप्त करी है वहाँ का चरित्र प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। तो इसके लिए भी दोस्तों आप संबंधित संस्था से संपर्क करके अपना चरित्र प्रमाण पत्र तैयार करवा लें। नंबर नौ, विवाह प्रमाण पत्र या शपथ पत्र। जो विवाहित अभ्यर्थी है उनको विवाह प्रमाण पत्र बनवा लेना चाहिए और जो अविवाहित अभ्यर्थी है उनको शपथ पत्र बनवाना होगा तो उसका फॉर्मेट राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की वेबसाइट पर मिल जाएगा और जब दस्तावेज सत्यापन के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकलेगा उसमें भी आपको उसका प्रारूप दे दिया जाएगा। इसी के साथ दोस्तों नंबर दस, बच्चों से संबंधित शपथ प्रमाण पत्र बनवाया जाता है तो वो प्रमाण पत्र आपको तैयार करना है कि दो से अधिक बच्चे नहीं हैं। इसी प्रकार दहेज नहीं लेने के संबंध में आपको शपथ पत्र देना होगा। इसी के साथ दोस्तों आप पाँच से दस फोटो आपकी रंगीन जो लेटेस्ट फोटो वो खिंचवा के रखें पासपोर्ट साइज की। उसी के साथ नंबर तेरह, पहचान पत्र जिसमें आधार कार्ड, पैन कार्ड या कोई भी ऐसी वोटर आईडी जिसमें आपका फोटो के साथ आपका पहचान पत्र बना हुआ वह आपके पास होना आवश्यक है। दोस्तों आपका आधार कार्ड अपडेटेड होना चाहिए, उसमें फिंगरप्रिंट और आपकी फ़ोटो नवीनतम होनी चाहिए और सारे प्रमाण पत्रों में सब चीज़ें सेम होनी चाहिए। ऐसा नहीं हो किसी में क्या नाम लिखा हुआ, किसी में क्या है, किसी में क्या नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं होना है। सब में सेम आपका नाम और जन्म तारीख अपडेट होनी चाहिए। यदि कुछ थोड़ी बहुत मिस्टेक होती है उसके लिए शपथ पत्र लग जाता है, लेकिन दोस्तों ज़्यादा मिस्टेक होगी तो आपको परीक्षा के आगे चरण में वंचित भी किया जा सकता है। इस चीज़ का आप विशेष रूप से ध्यान रखें। साथियों राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाए, उसके बाद दोस्तों आप इन थ्री डॉट पर क्लिक करें। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप कैंडिडेट कॉर्नर पे जाए, यहाँ पर जाके इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास ये वाला ऑप्शन खुल जाएगा, न्यू डिटेल्स स्क्रूटनी फॉर्म ये वाला दिया गया है, इसको डाउनलोड कर ले। डाउनलोड करके दोस्तों इसको अच्छी तरह से देख ले। ये स्क्रूटनी फॉर्म आपको दस्तावेज सत्यापन से पहले भरवाया जाएगा, तो इसमें क्या-क्या चीज़ें मांगी गई है वो सारी चीज़ें इसमें दी गई है। तो इसको अच्छी तरह से आप देख लें, डाउनलोड करें और सारे दिशा निर्देशों को पढ़ें और उसके बाद दोस्तों इसको एक बार आप प्रिंट आउट निकलवा के इसको पूरा भर लें, जिससे आपको ऑनलाइन भरने में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगाना है वो सब चीज़ें हैं, क्या भरना है क्या है, इसके दिशा निर्देशों को देखकर आप आसानी से भर सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों में इसके फॉर्मेट दिए गए हैं, अपनी सहूलियत के अनुसार स्क्रूटनी फॉर्म को आप भर सकते हैं। इस प्रकार दोस्तों Junior Accountant के दस्तावेज सत्यापन आपके 20 अगस्त बाद स्क्रूटनी फॉर्म और 1 सितंबर के लगभग आपके इसके दस्तावेज सत्यापन शुरू होने की संभावना है, तो उससे पहले आप सारी तैयारी करके रखें। और Junior Accountant व अन्य भर्ती परीक्षाओं के संबंध में कोई भी नवीनतम और ताज़ा अपडेट होगी वह तुरंत प्रभाव से हमारे यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम ग्रुप पर आपको अपडेट करा दी जाएगी। इसलिए आप हमारे यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम ग्रुप को अवश्य ज्वाइन कर लें, आपको समस्त भर्तियों के नवीनतम और ताज़ा अपडेट यहाँ पर मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।